हेलो, नमस्कार, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, खमा गणी, जय श्री कृष्णा। Sanskar Classes के शेर शेरनियों। तो प्यारे बच्चों, आप लोगों का एग्जाम आ गया है, इसलिए हम आप लोगों के लिए 30 बड़े ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हैं। ये हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं और आपके एग्जाम में डायरेक्ट देखने को मिलेंगे। तो इस क्लास को ध्यानपूर्वक देखिएगा और शुरू से एंड तक देखिएगा, मिस ना हो जाए वरना पेपर मिस हो जाएगा। तो चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। राज्य के किस जिले में राज्य सरकार सर्वाधिक पशु मेले का आयोजन करती है? नागौर, अजमेर, बीकानेर, बाड़मेर। तो प्यारे बच्चों, इस द राइट आंसर होगा आपका नागौर, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा, पर्वतसर नागौर। ठीक है, अजमेर राजस्थान का हृदय कहलाता है। अजमेर के अंदर आपकी पुष्कर झील भी है, पुष्कर, ठीक है, पुष्कर झील भी है आप लोगों की। बीकानेर के अंदर जो करनी माता जी का मेला लगता है, करनी, करनी माता जी का मेला लगता है देशनोक बीकानेर में। अगला क्वेश्चन देखिए, बीसलपुर बांध किस नदी पर बनाया गया है? चंबल, माही, बनास, जाखम। तो देखिए ये बनास नदी पर बनाया गया, option number C is the right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, खनिजों का अजाब घर कहलाता है। देखिए बिहार, मध्य प्रदेश, राजस्थान, झारखंड। खनिजों का जो अजाब घर कहलाता है वो हो जाएगा आपका राजस्थान। राजस्थान क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा जिला है। ठीक है प्यारे बच्चों, और राजस्थान के साथ जो सीमा सबसे ज्यादा लगती है वो मध्य प्रदेश की लगती है, 1600 किलोमीटर की लगती है। अगला क्वेश्चन देखिए, देखिए राज्य के किस जिले में राज्य सरकार सर्वाधिक पशु मेले का आयोजन करती है? नागौर, अजमेर, बीकानेर, बाड़मेर। तो देखिए इसका आंसर क्या होगा? Nagaur is the right answer होगा आपका, नागौर। नागौर ऑप्शन नंबर बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के सर्वाधिक विस्तृत क्षेत्र में पाए जाने वाली मिट्टी कौन सी है? भूरी, लाल, रेतीली या पीली? देखिए विस्तृत क्षेत्र में पाई जाने वाली मिट्टी ये हो जाएगा रेतीली is the right answer होगा, ऑप्शन नंबर सी। अगला देखिए, मृदा अपरदन में सर्वाधिक सहायक नदी नदी है लूनी, चंबल, बनास या माही। इसका आंसर क्या होगा? देखिए प्यारे बच्चों, option number B is the right answer होगा, Chambal. Chambal is the correct answer होगा। अगला क्वेश्चन देख लेना, राज्य में विश्व वन्य जीव कोष द्वारा प्रोजेक्ट देखिए टाइगर का प्रारंभ किया गया है। प्रोजेक्ट जो टाइगर का प्रारंभ किया गया है ना वो अप्रैल देखिए 1973 को। Option number D is the right answer आपका हो गया। अगला देख लेना है, औकल वुड फॉर्मिस पार्क कहाँ पर स्थित है? गंगानगर, बीकानेर, उदयपुर, सिरोही, जैसलमेर, बाड़मेर, सिरोही और चित्तौड़गढ़। ऑप्शन नंबर 8 का राइट आंसर क्या होगा? जैसलमेर और Barmer, option number C is the right answer. अगला देखिए, राज्य के वन क्षेत्र के सर्वाधिक भाग में मुख्यतः कौन से वन पाए जाते हैं? सालर होगा, सागवान होगा, धोंक होगा, बबूल होगा। नंबर नाइन का आंसर क्या होगा? धोंक इज द करेक्ट आंसर होगा आपका धोंक है जो, ठीक है। चलिए अगला देखिए, ग्रामीण युवाओं को स्वरोजगार हेतु प्रशिक्षण कार्यक्रम कब प्रारंभ किया गया था? तो देखिए ये किया गया था आपका 15 अगस्त सत्रह सौ उन्यासी को। Option number A is the right answer हो गया। और प्यारे बच्चों सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, देखिए ये आपका भाई का ही चैनल है, आप लोग दिल से सपोर्ट कीजिएगा क्योंकि अपने चैनल की जड़ जड़ हालत हुई पड़ी है और आप लोगों का प्रेम की बहुत सख्त आवश्यकता है। इसलिए उम्मीद करूंगा लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलोगे, क्योंकि आप लोगों के लिए ही हम इतनी मेहनत करा रहे हैं, तो आपका कर्तव्य बनता है सपोर्ट करने को। और हमें पता है जब आप सपोर्ट करने लगते हो ना तो कोई रोक नहीं सकता जमाने में, तो टेंशन ना कीजिएगा, कीजिएगा लाइक और सब्सक्राइब जल्दी कीजिएगा। केंद्रीय मरु क्षेत्र उत्थान संस्थान जोधपुर काजरीन प्रारंभिक तौर पर कब स्थापित हुआ? उन्नीस सौ अड़तालीस, बावन, सत्तावन या तिरसठ। इसका आंसर होगा देखिए उन्नीस सौ बावन इज द राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला देखिए, इंदिरा गांधी नहर योजना में वृक्षारोपण कार्य किस देश के सहयोग से है? Japan, America, Korea, Britain. देखिए इसका Japan is the right answer होगा ऑप्शन नंबर ए जापान। अगला क्वेश्चन देखो, केंद्रीय मरु क्षेत्र अनुसंधान संस्थान काजरी कहाँ पर है? जयपुर में, जोधपुर में, उदयपुर में, बीकानेर में। काजरी जो होगी ये आपकी जोधपुर के अंदर होगी। Option number B is the right answer होगा जोधपुर। अगला देखिए, राज्य का एकमात्र हिमीकृत वीर्य बनाने वाला केंद्र है बस्सी उदयपुर या ओसिया होगा, सेवर होगा या प्रतापगढ़ होगा, है ना। इसका आंसर क्या हो जाएगा? देखिए Bassi Jaipur is the right answer. एक बस्सी जयपुर के अंदर है, एक चित्तौड़ के अंदर है, ठीक है। सेवर कहाँ पर है? देखिए सेवर के अंदर ना आप जो सरसों अनुसंधान केंद्र है वो सेवर भरतपुर के अंदर है। कहाँ पर है? भरतपुर के अंदर होगा। प्रतापगढ़ तो आपको पता ही है, तैतीसवां जिला था राजस्थान का। अगला क्वेश्चन, बलानी नस्ल के घोड़े विशेष रूप से कहाँ पर पाए जाते हैं? सिवाना बाड़मेर, बस्सी में, गोडबीड़ में या खेतोलोई, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number A Siwana Barmer is the right answer होगा, सिवाना बाड़मेर। अगला क्वेश्चन देखो, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म गलत है? गलत युग्म के बारे में बताना, ठीक है। वो गलत युग्म कौन सा होगा? पुष्कर का मेला Alwar is the right answer होगा ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही हो गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, देश का दूसरा तथा राज्य का प्रथम परमाणु बिजली घर स्थित है। कोटा होगा, रावत भाटा चित्तौड़गढ़ होगा, अंता बारा होगा या खेतोलाई जैसलमेर होगा, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा? Rawat Bhata Chittorgarh, option number B is the right answer होगा आपका रावत भाटा चित्तौड़गढ़। अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान ऊर्जा विकास अधिकरण की स्थापना की गई है उन्नीस सौ पिचासी में, सत्तासी में, नब्बे में या बानवे के अंदर। ऑप्शन नंबर देखिए 1985 इज द राइट आंसर होगा आपका, 1985, option number A is the right answer. अगला क्वेश्चन, माही विद्युत परियोजना किस जिले में है? झालावाड़ में, बांसवाड़ा में, बाड़मेर में, बारां में। माही विद्युत परियोजना Banswara is the right answer होगा आपका, ऑप्शन नंबर बी। अगला देखिए, राज्य में सर्वाधिक विद्युत शक्ति का स्रोत है ताप विद्युत, जल विद्युत, परमाणु विद्युत, ऊर्जा। देखिए ताप विद्युत का स्रोत option number A is the right answer होगा आपका, ताप विद्युत। ठीक है, चलिए अगला देखिए, जैसलमेर जिले के किस स्थान से हीलियम गैस के भंडार मिले हैं? जैसलमेर से गोटारू, तनोट माता, तनोट होगा और यानी कि सादे वाला होगा या मनिहारी टीबी होगा। ठीक है, इसका आंसर क्या होगा? Gotaru is the correct answer होगा, ऑप्शन नंबर ए गोटारू। अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के प्रथम राज्यपाल कौन थे? प्रथम राज्यपाल सरदार गुरुमुख निहाल सिंह, हीरालाल शास्त्री, जोगिंदर सिंह या जवाहरलाल। देखिए इसका 22 का is the right answer A, Sardar Gurmukh Nihal Singh, option number A is the right answer. अगला देखिए, राजस्थान राज्य का वर्तमान स्वरूप किस तिथि को, आ, किस तिथि को है, वह कौन सा होगा? इसका आंसर होगा आपका 1 नवंबर 1956 को। ठीक है, 1 नवंबर 1956 इज द राइट आंसर। अगला देखिए, राजस्थान का नहर फीडर की कुल लंबाई कितनी है? इसकी होगी आपकी देखिए दो सौ चार, 204 किलोमीटर होगी नहर फीडर की कुल लंबाई। ठीक है, अगला देखिए, राजस्थान का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला कौन सा? देखिए ये तो पता ही होगा, जैसलमेर क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला होगा, बड़ा जिला। लेकिन सबसे छोटा कौन सा है? देखिए धौलपुर होगा आपका, धौलपुर है ना, धौलपुर। अब धौलपुर से कितना गुना है? बारह पॉइंट छियासठ गुना ये बड़ा पड़ेगा। अगला देखिए, राजस्थान के कौन से स्थान पर सबसे अधिक वर्षा होती है? माउंट आबू में, उदयपुर में, जयपुर में, डूंगरपुर में। 26 का आंसर क्या होगा आपका? Mount Abu is the correct answer होगा आपका, ऑप्शन नंबर ए आंसर। अगला देखिए, राजस्थान का सबसे प्राचीन क्षेत्र है मैदानी भाग, रेगिस्तानी भाग, पहाड़ी भाग या पठारी भाग? जल्दी बताओ भाई। 27 is the right answer, option number C. देखिए पहाड़ी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा आपका, पहाड़ी भाग इज द करेक्ट आंसर होगा आपका, पहाड़ी भाग। Option number C is the right answer होगा आपका, पहाड़ी भाग। अगला क्वेश्चन देखिए, टेथिस सागर के अवशेष वर्तमान में राजस्थान में कहां पर पाए जाते हैं? कोलायत, बीकानेर, पुष्कर, अलवर, सांभर, अजमेर, ओ सॉरी जयपुर या अजमेर तो हो ही गई। इसका आंसर क्या होगा? ये सांभर के अंदर पाए जाते हैं और सांभर कहाँ पर है? ये जयपुर के अंदर होगी। Option number C is the right answer. अगला देखिए, रेगिस्तान का सबसे संपन्न जिला कौन सा है? जोधपुर, गंगानगर, जालो, नागौर या बीकानेर? देखिए ये होगा आपका Ganganagar is the correct answer होगा, ऑप्शन नंबर बी आंसर। अब ये आपका लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर आप बताते नहीं है, प्लीज बताया करें आप लोग, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन, कौन से प्रदेश राजस्थान की उत्तर पूर्वी सीमा निर्धारित करते हैं? इसका आंसर क्या होगा? देखिए ये होगा आपका पंजाब और Haryana is the correct answer होगा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अब आप लोगों का क्वेश्चन है और इसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। राजस्थान का सर्वाधिक भाग है रेगिस्तान, मैदान, पठार या पहाड़ी? आंसर आपको कमेंट सेक्शन में आपको जरूर ही बताना है। प्यारे बच्चों, आप लोगों के लिए बेस्ट करने की हमने ठान लिए, तो प्लीज ये कीजिए, कमेंट सेक्शन में भूलना नहीं है और लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि आप जिसको सपोर्ट करते हैं उससे दुनिया की कोई ताकत रोक नहीं सकती। तो मुझे अपने प्यारे बच्चों पर, मुझे अपने प्यारे साथियों पर, भाई बहनों पर बहुत बहुत भरोसा है। तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और सभी को शेयर करना, जिससे कि अपना चैनल आगे चले और आपका भी नाम और हमारा को बेस्ट बेस्ट आपके लिए कंटेंट बना के दे सकें, ठीक है। और अगर आप चाहते हैं 5000 एमसीक्यू अगर आप लोग पाना चाहते हैं तो देखिए 5000 एमसीक्यू पाना चाहते हैं तो आप लोगों को पचास रुपये पे करने पड़ेंगे, ठीक है। और इस नंबर पर कर दीजिए, हम आपको संग के संग दे देंगे, छियानवे अस्सी इक्यासी सत्तानवे अट्ठानवे। आपके एग्जाम में हुबहू देखने को ये मिल जाएंगे, आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट रहेगा। आप लोग करना है, बेस्ट आपके लिए रहेगा, इसलिए अब भी ये मौका चूक ना जाए।